Mujhko basa le in
गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम में नए नए trending reels को डालना पसंद करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप रील्स की editing बताने वाली हूँ, जिससे आप आसानी से रील्स को एडिट कर पाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उस वीडियो को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे channel technology smart support में। Without further delay let's get started.
इस रील्स को बनाने के लिए सबसे पहले हमें ये क्लिप चाहिए, तो आपको ये क्लिप मेरे Telegram channel पर मिल जाएगा और मेरे Telegram channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप टेलीग्राम पर technology smart support सर्च भी करेंगे तो मेरा चैनल आ जाएगा। अब इसे ओपन करके ज्वाइन कर लें और फिर थ्री डॉट पर क्लिक करें और सर्च को चूज़ करें और यहाँ पर प्रीटी सर्च कर लें। तो इस तरह से ये वीडियो आ जाएगा। अब आप यहाँ से इस वीडियो को डाउनलोड कर लें। तो अब हम इस रील्स की editing VN ऐप से करेंगे। तो आप VN ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें और अब हम VN ऐप को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये अकाउंट मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और फिर ऊपर आपको सेटिंग्स का आइकन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। फिर आपको यहाँ पर प्रेफरेंस लिखा हुआ मिल जाएगा, प्रेफरेंस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर default photo duration and transition लिखा हुआ मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर फ़ोटो ड्यूरेशन में आपका यहाँ पर कोई भी टाइमिंग सेट होगा, जैसे यहाँ पर मेरा 3.00 सेट है, तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं और फिर इसे हटा देंगे और यहाँ पर 0.30 सेट कर लेंगे और फिर राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे। अब बैक आ जाते हैं। मैंने इसमें टाइमिंग सेट कर लिया है। तो अब हम VN ऐप के होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। फिर इस प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और अब न्यू प्रोजेक्ट पर। अब आपको यहाँ पर जो टेलीग्राम से आपने वीडियो को डाउनलोड किया है सबसे पहले उसे चूज़ करना है, तो हम यहाँ से उसे चूज़ कर लेते हैं। फिर फ़ोटोज़ में आ जाएंगे। फिर यहाँ पर हम अपने 22 फ़ोटो को चूज़ कर लेते हैं।
अब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। ऊपर आपको ओरिजिनल लिखा हुआ मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से नाइन रेशो सिक्सटीन को चूज़ कर लेंगे। फिर लास्ट में आ जाते हैं और यहाँ पर आपको इसका ब्लैक कलर का वाटरमार्क मिलेगा, तो हम यहाँ से इसे डिलीट कर लेते हैं। अब यहाँ पर टाइमिंग पहले से ही सेट है, तो अब हम इसे इस तरह से जूम कर लेते हैं। फिर आपको इन दोनों फ़ोटो और वीडियो के बीच प्लस का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ब्लैक को चूज़ करेंगे और अब अप्लाई टू ऑल पर क्लिक कर लेते हैं। अब आगे आ जाते हैं। आपने जहाँ से क्लिप को लिया है वहीं पर आपको ये रील्स भी मिल जाएगा। आप वहाँ से इस रील्स को भी डाउनलोड कर लें। और अब हम इसमें म्यूज़िक को ऐड कर लेते हैं। तो टैप टू ऐड स्टिकर पर क्लिक करेंगे और फिर वीडियोस फ़ोटोज़ पर, और अब हम यहाँ से उसी रील्स को चूज़ कर लेते हैं। फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट ऑडियो लिखा हुआ मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर लेंगे। फिर इस रील्स को चूज़ करेंगे और यहाँ से इसे डिलीट कर लेंगे क्योंकि मैंने इसका म्यूज़िक ले लिया है। और अब ये वीडियो रेडी हो गया है, तो हम इसे एक बार प्ले करके चेक कर लेते हैं। अब हम इसे अपने गैलरी में सेव कर लेते हैं। तो इस आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर एक्सपोर्ट पर। अब हम दिखा देते हैं कि हमारा रील्स कैसा बना है।
Mujhko basa me tu
इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के रील्स को एडिट कर सकते हैं।